Good morning to all of you. तो आज मैं यहाँ ग्रामीण में आया हूँ और आपके लिए मैं एक रोचक जानकारी दूँगा। रोचक जानकारी बाँस के ऊपर है। देखिए, हम लोग स्कूल से आए हैं यहाँ पर और ये झारखंड में जिला गढ़वा का ब्लॉक है भंडरिया। भंडरिया में स्थित एक गांव है रामर, उसमें आए हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ पर ये जैसे यहाँ पर छोटा सा डैम बना दिया गया है, जैसे पानी की कमी को इस यहाँ पर पूर्ण किया जा सके। ये देखिए यहाँ पर बांस है, आप देख रहे हैं। ये देखिए बांस, bambboosa, Bamboo, ये लैटिन वैसे मराठी भाषा से लिया गया है, लेकिन ये लैटिन लैंग्वेज से है। और ये Bamboo, Bamboo की हम बात करते हैं तो ये यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर काट कर पानी में भी डाल दिया गया है। ये देखिए यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो क्या करते हैं, बांस को ये पानी में डाल देते हैं। पानी में डालने से क्या होता है, इसमें क्या हो जाता है, रेटिंग की पावर आ जाती है। रेटिंग से ये बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाता है, क्योंकि अल्टा that is made of the cellulose. Cellulose है ये। सेलुलोज जैसे आपने देखा होगा जो सन हेम्प होता है उसको भी हम क्या कर देते हैं, सन हेम्प जो होता है उसको भी हम पानी में डाल देते हैं। पानी में जब डाल देते हैं तो उसमें रेटिंग होने के बाद जो उसका फ्लोएम होता है, जो फ्लोएम होता है वो क्या कर जाता है, वो इस तरीके से आप देखेंगे वो फ्लोएम हम निकाल कर उससे रोप बना लेते हैं, रस्सियाँ बना लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये मैं बात करूँ तो इसके यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर स्टेम एंड लीव्स है ये, और ये ग्रैमनी कुल में आता है, ग्रैमनी या पोएसी जिसे बोलते हैं घास फैमिली में, ये घास फैमिली में आता है। और इसकी मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए ये bambboosa, इसमें near about one times fruit and flower is form. यहाँ जीवन काल में, पूरे जीवन काल में एक ही बार फल और फूल लगता है। हमेशा आप याद रखिएगा, देखिए इसमें पूरे के पूरे जीवन काल में एक ही बार फल लगता है। चलिए यहाँ पर हम लोग आते हैं, देखिए इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर सर लोग हैं, ये भैया हैं, भैया का बांस है। देखिए हम बताते हैं यहाँ पर जैसे आप एक बांस की खेती भी कर सकते हैं। जैसे देखिए आपने अगर कोई भी फल उल लगाया या कुछ भी लगाया, तो यहाँ पर गेहूं की भी खस-, फसल करते हैं या धान की फसल करते हैं, तो ये सब क्या करती हैं, ये नष्ट भी कर देती हैं। जैसे आपने देखा होगा जब अगर बाढ़ आ जाती है तब भी फसल नष्ट हो जाती है, पाला अगर गिर जाता है तब भी नष्ट हो जाता है। तो आप ये बांस की फसल बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। और ये भी आपको याद रखना है, ये जो समुद्र तल से ऊंचाई होती है नियर अबाउट थ्री थाउजेंड, उसकी ऊंचाई पर ही करना चाहिए। और ये तो ऑल इंडिया और ऑल द वर्ल्ड बहुत अच्छी फसल है। और आप क्या करते हैं, इसमें देखिए bambboosa है, आप कभी भी ये सड़ नहीं सकता, आप इसको लगा सकते हैं, अच्छी कीमत मिल सकती है आपके लिए। तो मेरा आग्रह है, अगर आपका जैसे कोई भी लैंड है, बेकार ज़मीन पड़ी हुई है, उसमें क्या करें, bambboosa ज़रूर लगाएँ। अगर ये लगा देते हैं तो देखिए आपको अच्छी खासी रकम मिल जाएगी। तो आपको देखिए यहाँ पर इसकी शायद सर क्या कहते हैं, सब्जी भी खाई जाती है, क्या कहते हैं सर इसको?
हाँ।
करील करील।
जो निकलता है बच्चा निकलता है उसको
हाँ हाँ, देखिए यहाँ से नीचे नीचे जो है, हम बोल सकते हैं जैसे जो रूट है, रूट में जैसे आपने देखा होगा अदरक होती है, अदरक क्या है एक तरीके से इमेच्योर होती है, वो राइजोम है, राइजोम उसको हम क्या करते हैं ऐसी पैक्ची या घुइया बोलते हैं उसको, अरबी बोलते हैं उसको भी आप क्या करते हैं खा सकते हैं। ऐसे यहाँ पर बहुत अच्छी सब्जी मिलती मिल बनती है करील की, तो करील को आप बनाकर खा सकते हैं। और मैं बात करूँ यहाँ पर अचार, अचार भी देखिए सर बता रहे हैं यहाँ पर अचार बहुत अच्छा बनता है।
अचार भी बनता है।
और सर ये आप वो पानी में आपने डाला है, वो किस लिए डाला है?
मजबूत होने के लिए।
मजबूत होने के लिए। देखिए सर ने मैंने अभी आपको दिखाया था पानी में डाल देते हैं बाँस को, जिससे क्या होता है बहुत ज़्यादा मजबूती आ जाती है, मजबूती आ जाती है। और आप यहाँ पर तो अच्छी तरीके से आपको ये याद रखना है। और ये ग्रामीणी कुल का है, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आता है। और ये बहुत ज़्यादा है, और ये घास है, सबसे बड़ी घास याद करना आप, ये सबसे बड़ी घास होती है और ग्रामीणी कुल का है। और ये very fastest grow growing grass, और ये सबसे तेज गति से ग्रो होने वाली घास है। और ये आपको नहीं पता होगा ये कि ये घास है, लेकिन घास है, ठीक है, पोएसी फैमिली, ठीक है, ग्रामीणी फैमिली का है ये। तो और ये भी क्वेश्चन आता है, आपको याद रखना है, पूरे जीवन काल में इसमें एक ही बार फूल आता है। और देखिए फूल भी वैरायटीज पर डिपेंड करता है, अगर अच्छी वैरायटी है तो नियर अबाउट फिफ्टीन ईयर्स, पचास साल में एक ही बार फूल आता है बांस पर। तो यहाँ पर इस तरीके से, हाँ।
दो महीना में लगभग ये मतलब पूरी ऊंचाई दो महीना में हो जाती है बाँस।
देखिए दो महीना, यहाँ पर आप याद रखिएगा दो महीने का मतलब है फिफ्टी नाइन, यहाँ पर आप याद रखेंगे फिफ्टी नाइन डेज दिया भी है, मैंने पढ़ा है फिफ्टी नाइन डेज में ये क्या होता है पूरा का पूरा कंप्लीट।
इसकी पूरी ऊंचाई।
और ये जैसे आप कट करेंगे और फिफ्टी नाइन डेज में ये कंप्लीट हो जाएगा, इसका मतलब दो महीने थर्टी थर्टी आप सिक्सटी डेज लगा सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी रोचक जानकारी दी सर ने। और ये देखिए यहाँ पर भैया आए हैं, तो ये आप bambboosa के बारे में आप हमेशा याद रखिएगा। और ये बहुत आप अगर आपकी कहीं भी ज़मीन बेकार पड़ी उस पर ज़रूर लगाइएगा इसको, ठीक है। तो आप के लिए अच्छी ये मुनाफा देगी फसल। और इसका यूज भी आप देखते हैं घर बनाने में भी किया जाता है, बाड़ी बना सकते हैं आप। बाड़ी के लिए हम लोग आए हैं, बाड़ी ले के बनाने के लिए तो सर के पास आए हैं। सर ये कम से कम वैसे आप बेचेंगे तो कितने का बिक सकता है सर?
सर, आप जैसे अगर इसको मार्केट में बेचते हैं तो ये कितने का बिक सकता है? बताइए।
चालीस पचास रुपये पीस बिकता है।
चालीस पचास रुपए पीस। तो देखिए पचास रुपए पीस बिकेगा। नियर अबाउट इसमें हमें लग रहा है हंड्रेड तो होंगे ही, सौ तो लग ही रहे हैं।
हम्म।
तो सौ होंगे तो यहाँ पर देखिए अगर हम पचास से गुणा करें तो आपका कितना हो जाएगा? पाँच हज़ार रुपये लगभग में ये बनना है। ये पाँच हज़ार रुपये बताइए ये कितना। तो आप क्या करें, आपकी अगर रॉक मतलब कहीं भी ज़मीन है ख़राब तो उस पर bambboosa लगा सकते हैं। bambboosa अच्छा खासा है, बहुत बढ़िया है इसको। तो ये देखिए यहाँ पर हम रामर में आए हुए हैं। तो मैं आग्रह करूँगा वैसे तो गाँव में भी जो भी हों उनको बताइएगा bambboosa की फ़सल की जाए, बहुत अच्छी तरीके से हम लोग कर सकते हैं। तो देखिए तीन चार ही क्वेश्चन आते हैं, आपको याद रखना है। ये ग्रामीण फिर से मैं रिपीट करता हूँ, पूरे जीवन काल में एक ही बार फल आता है, फूल आता है, वो भी फिफ्टी ईयर्स पचास साल में। और आपको याद रखना है यहाँ पर। और ये क्या है, इसमें करील जो है, इसमें नीचे जो रूट्स होती है उसको रेनी सीज़न में क्या करते हैं, निकाल कर खाते भी हैं। और ये देखिए उसको <clears throat> और ये कैसी कौन सी फैमिली का है, पोएसी ग्रेमनी फैमिली। ग्रेमनी फैमिली में आपकी यही आती है। ये देखिए यहाँ पर आप जैसे वीट है, ये ट्राइटिकम एस्टिवम बोलते हैं, ऐसे ओराइजा सटाइवा होता है। ये सब क्या है, यहाँ पर धान है, गेहूँ है, मक्का है, जौ है, बारले जैसे, ये सब क्या है यहाँ पर आप समझ सकते हैं।
अच्छा ठीक है हम कटवाएँगे ना तो काट के लीजिएगा। काट के ले जाएँगे।
ठीक है, thanks, have a nice day, okay.
तो आप काट।